Hello friends, LGR study paramedical के यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, जैसा कि आप सभी जान रहे हैं कि बिहार paramedical पीएम और pmm के ऑनलाइन counselling से संबंधित बोर्ड के द्वारा जो ऑफिशियल नोटिस भी जारी कर दिया गया है और आपको बता दें कि ऑनलाइन counselling का जो प्रक्रिया है वो शुरू भी जो है हो चुका है। और आपको पता होना चाहिए कि ऑनलाइन counselling करवाने के लिए आप लोगों को दो काम करना होगा। फर्स्ट तो आप लोगों को registration करवाना होगा और दूसरा जो काम है वो आप लोगों को choice filling करना होगा। तो आज के इस वीडियो में हम आप लोगों को जो है स्टेप बाय स्टेप जानकारी देने वाले हैं कि आप लोग अपने मोबाइल, लैपटॉप या फिर कंप्यूटर से कैसे अपना जो है registration कर पाएंगे और choice filling कर पाएंगे। तो काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण जो है वीडियो होने वाला है, तो ध्यान समझने की कोशिश कीजिएगा। इस तरह से एक एक, एक स्टेप इस तरह से फॉलो कीजिएगा तो आप लोग आराम से अपना जो है registration और choice filling जो है कर पाइएगा। देख सकते हैं कि मेरे पास बोर्ड के द्वारा जारी किया गया ऑफिशियल नोटिस है। यहाँ पर आप लोग को क्लियरली दिख रहा होगा, डिप्लोमा सर्टिफिकेट प्रवेश प्रतियोगिता परीक्षा 2021 सरकारी निजी क्षेत्र के paramedical जो है इंटर स्तरीय यानी कि पीएम और paramedical माध्यमिक स्तरीय यानी कि pmm पाठ्यक्रम में प्रवेश हेतु ऑनलाइन counselling से संबंधित आवश्यक सूचना। और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि विज्ञापन संख्या दो हज़ार इक्कीस बटे जीरो छः दिनांक तेरह दस दो हज़ार इक्कीस के क्रम में D C C P E P M M और यहाँ पर आप देख सकते हैं 2021 के आधार पर बिहार सरकार के विभिन्न सरकारी अस्पतालों एवं अन्य मान्यता प्राप्त जो है सरकारी एवं गैर सरकारी संस्थान के विभिन्न जो है paramedical यानी कि पीएम इंटर स्तरीय तथा paramedical यानी कि pmm माध्यमिक स्तरीय पाठ्यक्रम की रिक्त सीटों पर ऑनलाइन counselling हेतु आप देख सकते हैं कि पीएम और pmm 2021 में सम्मिलित सभी जो है पात्रता प्राप्त अभ्यर्थी या फिर अभिभावकों या संबंधितों को जो है सूचित किया जाता है। यहाँ पर आप लोग क्लियरली जो है देख सकते हैं और आप यहाँ से जो आपका महत्वपूर्ण जानकारी है वो जो है शुरू हो जाता है। यहाँ पर आप क्लियरली देख सकते हैं ये नंबर में क्या बताया गया है कि पीएम और pmm 2021 के परीक्षा फल के आधार पर पात्रता प्राप्त सभी अभ्यर्थी जो है परिषद के वेबसाइट पर जाकर और यहाँ पर मेरिट ऑफ डीसीईसी 2021 लिंक पर क्लिक करने के बाद अपना रोल नंबर एवं जन्म तिथि डालकर रैंक कार्ड प्राप्त करें। आप लोगों को जो भी बच्चे registration करना चाहते हैं या फिर choice filling करना चाहते हैं तो इसके लिए सबसे पहला काम क्या करना होगा, आप लोगों को रैंक कार्ड जो है डाउनलोड करना होगा। रैंक कार्ड डाउनलोड कैसे करना है, यहाँ पर आप लोगों को ऑफिशियल वेबसाइट पर जाना है, बीसीसी जो आपके B C C board dot Bihar dot G O V dot in, ये जो आपका ऑफिशियल वेबसाइट है आप सभी जानते ही हैं, उस वेबसाइट पर जाएंगे और डाउनलोड वाले सेक्शन में आप लोगों को एक लिंक मिलेगा मेरिट ऑफ डीसीसी 2021। इस लिंक पर आपको क्या करना है, क्लिक करना है और इस लिंक पर क्लिक करने के बाद आप लोग जो है आराम से अपना जो है जो मेरिट लिस्ट है वो आप जो है डाउनलोड कर सकते हैं। यहाँ पर देख सकते हैं कि रैंक कार्ड प्राप्त कर ले। रैंक कार्ड आप अगर पहले से डाउनलोड करके रखे हैं तो ठीक है, डाउनलोड करने की ज़रूरत नहीं है। जो लोग पहले से डाउनलोड नहीं किए हैं या फिर उनका खो गया तो आप लोग जाकर के सबसे पहला काम क्या करेंगे, डाउनलोड जो है करेंगे, ठीक है। इसके बाद आप लोगों का काम शुरू होता है registration करने का, ठीक है। registration आप लोगों को करना होगा। तो registration कैसे करना है इसको बताने से पहले कुछ महत्वपूर्ण जानकारी है वो आपको बताते हैं, ताकि registration में आपको कोई जो है प्रॉब्लम समस्या जो है नहीं देखने को मिले। तो यहाँ पर आप लोग जो है क्लियरली देख पाएंगे, registration करने से पहले ये सब चीज़ों का आपको ध्यान रखना होगा और इस सब चीज़ों को साथ में लेकर के बैठना होगा, तब registration आप आराम से क्या करेंगे, कर पाएंगे। नोट में यहाँ पर आप लोग क्लियरली देख सकते हैं कि registration, चॉइस लॉकिंग, अनलॉकिंग की प्रक्रिया जो है ओटीपी के जो है माध्यम से होगा। यानी कि आप जब registration करेंगे तो आपको वहाँ पर मोबाइल नंबर और जो आपकी ईमेल आईडी है वो मांगे जाएंगे। तो आप लोगों से कहना यह है कि जो मोबाइल नंबर आप देना चाहते हैं, जो ईमेल आईडी देना चाहते हैं, वो आपके सामने तत्काल होना चाहिए, ठीक है। तो registration जैसे करेंगे तो ओटीपी आएगा, चॉइस लॉक करेंगे या अनलॉक करेंगे तो भी ओटीपी ओटीपी आएगा आपका मोबाइल पर और जो आपके ईमेल आईडी है उस पर। इसके माध्यम से जो है की जाएगी, जिसे अभ्यर्थी के पंजीकृत रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर एवं ईमेल आईडी पर भेजा जाएगा। ओटीपी कहाँ भेजा जाएगा? आपके ईमेल आईडी या फिर मोबाइल नंबर पर भेजा जाएगा। साथ ही यह भी सूचित किया जाता है कि पंजीकृत मोबाइल नंबर, ईमेल आईडी को किसी भी शर्त पर बदला नहीं जा सकता है। जो ईमेल आईडी और जो मोबाइल नंबर आप एक बार registration में डाल देंगे वही हमेशा आपको यूज करना है। आप मोबाइल नंबर और जो आपके ईमेल आईडी है नहीं बदल सकते हैं। तो एक फिक्स मोबाइल नंबर और फिक्स आपके जो ये है ईमेल आईडी वो आप कर लीजिए। तीसरा आप एक महत्वपूर्ण जानकारी हो यहाँ पे देख लीजिए, ऑनलाइन counselling हेतु registration एवं choice filling की प्रक्रिया वन टाइम है, एक बार ही कर सकते हैं। ऐसा नहीं है कि आज जो टाइम दिया गया है जी इस टाइम में अगर आप नहीं करते तो फिर से टाइम बढ़ाया जाएगा, टाइम नहीं बढ़ाया जाएगा। तो जिसको भी एडमिशन लेना है तो आप registration और choice filling जरूर कर लीजिए। आप यहाँ पर क्लियरली भी देख सकते हैं कि इसलिए अगर कोई अभ्यर्थी फर्स्ट राउंड में registration नहीं करते हैं अथवा registration कर अपना चॉइस फिल नहीं करते हैं, registration तो कर लिए और चॉइस फिल नहीं करते हैं, तो वैसे सभी अभ्यर्थी को अगले चक्र की ऑनलाइन counselling में ऑनलाइन counselling हेतु दोबारा registration एवं चॉइस फिल करने का मौका जो है नहीं दिया जाएगा। और आपको पता होना चाहिए, यहाँ पर आप देख सकते हैं कि अंतिम रूप से भरे गए चॉइस की जो लिस्ट है, जिसको हम लोग सीट अलॉटमेंट बोलेंगे, वो जो है आपके ईमेल आईडी पर जो है भेज दिया जाएगा। तो ये तो आगे की बात है। अब जानते हैं कि आप लोगों को registration जो है कैसे करना है। सिंपल है, बहुत ही ज़्यादा सिंपल है। आप आराम से जो है registration कर पाएंगे अपने मोबाइल से खुद। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं बी नंबर में क्या बोला है कि ऑनलाइन choice filling यानी कि counselling प्रक्रिया हेतु अभ्यर्थी सबसे पहले आप क्या करेंगे, ऑफिशियल वेबसाइट को ओपन करेंगे। ऑफिशियल वेबसाइट क्या है, B C E C E board dot Bihar dot G O V dot in. वो वेबसाइट तो आप जानते हैं। वेबसाइट पर जाने के बाद आप online counselling portal of D C C 2021 ये एक लिंक मिलेगा। इस लिंक पर क्या करना है, क्लिक करना है। क्लिक लिंक का क्या नाम होगा, online counselling portal of D C C 2021। इस लिंक पर क्लिक करने के तत्पश्चात क्लिक जैसे करेंगे आपको ऑनलाइन जो है आप देख सकते हैं counselling के लिए नया registration एवं चॉइस भरने हेतु सर्वप्रथम आपको क्या करना होगा, click here for new registration. जैसे ही आप लोग जो है इस वाले लिंक पर क्लिक करेंगे तो वहाँ पर आप लोगों को एक लिंक और मिलेगा। आप नया registration करना चाहते हैं तो न्यू registration, न्यू registration पर आप क्या करेंगे, क्लिक करेंगे। इसके बाद आपको एक लिंक मिलेगा, click here for new registration. Click here for new registration करके एक लिंक मिलेगा, उस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद आपको जो मोबाइल स्क्रीन या फिर कंप्यूटर स्क्रीन पर जो भी आपको सूचना मांगा जाएगा, नाम, रोल नंबर और भी आपके जितने भी डिटेल, डेट ऑफ बर्थ जो भी मांगा जाएगा वो सब आप वहाँ पर डाल दीजिएगा। डालकर प्रविष्ट कर अपना registration कर लें। वो डालने के बाद जैसे ही आप ओके कीजिएगा, सबमिट कीजिएगा तो आपका registration हो जाएगा। अब आपका registration तो हो गया, ठीक है, registration हो गया। Registration में जो आपका registration आईडी है वो वहाँ पर आपको बता देगा और आपके पासवर्ड क्या है वो भी आपको पता चल जाएगा, ठीक है। वहाँ पासवर्ड खुद आपको क्या करना होता है, बनाना होता है। जब दूसरी बार लॉगिन करेंगे तो पासवर्ड आपको बनाना पड़ेगा। तो पासवर्ड और आईडी आप याद रखेंगे। इसके बाद आपका काम होता है choice filling का। तो चलिए आप जानते हैं कि choice filling kaise करना है। यहाँ पर आप लोग क्लियर देख सकते हैं, registration उपरांत यानी कि registration करने के बाद, बाद जो है अभ्यर्थी अपने यूजर आईडी एवं पासवर्ड से अपने अकाउंट में लॉगिन कर अपनी जो है प्राथमिकता अनुसार अधिक से अधिक जो है कॉलेज कोर्स का चॉइस भरे। Registration करने के बाद आप फिर क्या करेंगे, अपने यूजर आईडी जो आपका होगा वो और जो पासवर्ड होगा उसके हेल्प से अकाउंट में आप लॉगिन करेंगे। अपने अकाउंट में लॉगिन करने के बाद अपनी अनुसार से आपको जितना कॉलेज का देख सकते हैं, यहाँ पर क्या बोलेंगे, अधिक से अधिक आप जितना का दे सकते हैं, इसमें कोई लिमिट नहीं है कि पाँच की दस, हम तो कहते हैं चालीस ही दीजिए भाई साहब, चालीस चालीस दोनों में दे, चालीस कॉलेज चालीस कोर्स आप दोनों में दीजिए, बहुत ज़्यादा अच्छा रहेगा। क्योंकि जितना अगर ज़्यादा कोर्स चॉइस रहेगा तो आपका आने का संभावना उतना ही ज़्यादा रहेगा, ठीक है। तो अधिक से अधिक आपको कॉलेज एवं कोर्स का चॉइस भरे। चॉइस भरने के बाद यहाँ पर आप लोग क्लियर देख सकते हैं कि चॉइस भरने के बाद अभ्यर्थी निर्धारित अंतिम तिथि तक, जो आपके लास्ट डेट है चॉइस भरने का, उस तक चॉइस को एडिट कर सकते हैं। अगर आपको चाह एक इच्छा है कि मैं चॉइस को एडिट करूँ, किसी कॉलेज को हटा दूँ या फिर किसी नए कॉलेज को जोड़ दूँ, तो आप कर सकते हैं जो आपके डेट है लास्ट डेट उससे पहले तक। दिए गए शेड्यूल के अनुसार अभ्यर्थी अपने द्वारा भरे गए चॉइस से अगर संतुष्ट हैं तो अपने चॉइस को लॉक कर दे। अगर आपको लगता है कि नहीं हमें तो कोई बदलने उदलने की ज़रूरत नहीं है, तो आप अपने चॉइस को क्या कर देंगे, लॉक कर देंगे। लॉक करने का वहाँ पर ऑप्शन आपको दिखेगा। अगर अभ्यर्थी निर्धारित अंतिम तिथि तक अपना चॉइस लॉक नहीं करते हैं, अगर जो बच्चे चॉइस लॉक करना भूल जाते हैं, ठीक है, हो सकता है कि शुरू में जब आप भरेंगे तो पहला दिन आपका चॉइस लॉक नहीं होगा, ठीक है। तो अगर जो बच्चे चॉइस लॉक करना भूल जाते हैं तो उनका चॉइस निर्धारित अंतिम तिथि के तुरंत बाद खुद जो है लॉक हो जाएगा, स्वतः लॉक हो जाएगा, यानी कि आपको लॉक करने की फिर कोई ज़रूरत नहीं पड़ेगी, वो ऑटोमेटिक लॉक हो जाएगा लास्ट डेट के टाइम पर। अब आप देख सकते हैं कि चॉइस लॉकिंग लॉकिंग उपरांत, यानी कि चॉइस लॉक करने के बाद चॉइस में किसी प्रकार का बदलाव जो है प्रावधान नहीं होगा। अगर आप एक बार चॉइस लॉक कर देंगे तो फिर से दोबारा चॉइस आपको लॉक करने की मौका नहीं दिया जाएगा। अभ्यर्थी अपने द्वारा भरे गए चॉइस का प्रिंट आउट निकाल कर भविष्य के लिए सुरक्षित रख ले। जो आपने चॉइस फिल किया है उसका प्रिंट आउट निकाल करके और आप रख लेंगे, क्योंकि जब काउंसलिंग में आप जाएंगे यानी कि डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में जाएंगे तो वहाँ पर आप लोगों को चॉइस जो आपने फिल किया था उसका प्रिंट आउट जो है मांगा जाएगा। तो इस तरह से आप लोग कर सकते हैं। और जैसे ही लिंक एक्टिव होगा तो हम आप लोगों को एक बच्चों का भर के भी क्या करेंगे दिखाएंगे, एक बच्चों का चॉइस फिल करके भी आप लोगों को दिखाएंगे, तो टेंशन लेने की कोई ज़रूरत नहीं है। जैसे ही लिंक अगर जारी होता है ऑफिशियल वेबसाइट पर तो हम आप लोगों को करके भी एक बच्चों का क्या करेंगे दिखाएंगे। Thank you so much. आशा करते हैं कि ये वीडियो आप लोगों के लिए हेल्पफुल रहा होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा हो, कुछ सीखने को मिला हो तो वीडियो को लाइक करके अधिक से अधिक अपने दोस्तों में शेयर कर दीजिए। Thank you so much. मिलेंगे अगले वीडियो में।